मनसौर भारत के हरदय राच्य मंध्यपदेश में इस्थित एक खूबसूरत प्राचीन शहर है जो अपनी अतिहासिक धरोहरों के साथ अपनी प्राकृतिक खूबसूरती के लिए भी जाना जाता है जो कि उज्जयान संभाग के अंतरगत आता है दोस्तों इस शहर के इतिहास द्रिश्टी से बहुत ही महत्वपून है यह शहर शिवनार नदी के किनारे स्थित भगवान पर्शुपतिनात मंदिर के कारण यह देश भर में प्रसिद्ध है इसे नेपाल के काठमान्दू स्थित भगवान पर्शुपतिनात के समान ही माना गया है फ्रेंड मंस और चिले क मारवा का सिंग दौार तथा राजस्थान का सीमान पहरी भी कहते हैं ये शहर लगभग 9791 वर किलोमीटर शित्रफल में फैला हुआ है जो शित्रफल की दृष्टी से मध्य प्रदेश का उंतीस्वा जिला है त्रेन यहां अफीम का उत्पादन भारत में सबसे अधिक होता है इस कारण भी ये जिला पूरे देश में जाना जाता है यहां स्लेट पैंसल उद्योग इस जिले का महत्वपूर उद्योग है इसके अलावा पवन चक्की के फार्म की स्थापना के ही ये CWET द्वारा जिले के कुछ हिस्सों का मुआवना किया गया है त्रेंड मनसौर के पास थित खानपुरा में लोग रावन की पूजा करते हैं यहां के निवासी रावन को दामाद मानते हैं माननता है कि रावन की पत्नी मंदोद्री मनसौर की रहने वाली थी इसलिए मनसौर को रावन का ससुराल भी माना जाता है। दोस्तों अगर बात करें इस शहर की जनसंख्या की तो 2011 की जंगर्ना के अनुसार मनसौर की जनसंख्या 13,00,000 के लगभग है। और यहां मालवी भाषा बोली जाती है जो राजस्थानी और हिंदी की मिश्रित भाषा है। दोस्तों अगर बात करें इसके पडोसी जिलों की तो यह शहर राजस्थान के चित्तोरगर, कोटा, भीलवाडा, छालवा, प्रतापगर मध्य प्रदेश के नीमच रतलाम जिलों से घिरा हुआ है। फ्रेंड शहर के भानपुरा में मध्य प्रदेश की पहली पर्योजना गांधी सागर बांध मिर्मित है, इसकी विद्युत शमता 115 मेगावाट है। और मध्य प्रदेश का एक मात्रोध्यान की महाविद्याले मंसौर जिले में हैं, यहां गांधी सागर अभ्यारण भी स्थित है। इस अभ्यारण में नीलगाय, हिरर, तेंदुआ, आदी जगली जानवरों के लिए प्रसित है। फ्रेन यह शहर समुद्रतल से 400 और सट मीटर की उचाई पर स्थित है। और यह शहर घोपाल से 344 किलोमीटर दूर और देश की राजधानी दिल्ली से। 697 किलोमीटर दक्षन की तरफ राश्ट्रिय राजमार्ग 48 पर है। दोस्तों इस शहर का प्रशासनिक विभाजन उपमंदल तहसील के साथ साथ ब्लॉग में भी किया गया है। इनके मुख्य अधिकारी SDM तहसीलतार और खंड विकास अधिकारी होता है। और इस शहर की साक्षरता 71.78 परसंट है। दोस्तों अगर बात करें इस शहर के प्रमुक परिटन स्थलों के बारे में तो इस शहर में कई सारे खूबसूरत वदर्शनी परिटन स्थल मौचूद हैं जो लोगों को काफी ज़्यादा करशित करते हैं। जैसे परशुपतिनात मंदिर, शिवाना नदी के तट्पर स्थित परशुपतिनात मंदिर मंसौर में सबसे प्रसिदर ये बाबा भोलेनाथ का काफी प्राचीन मंदिर है जो कि सितामों तहसील में स्थित हैं। लोगों का कहना है कि यहां मूर्ती साल भर में एक इंच बढ़ती है इस मंदिर में भगवान शिव की शिवलिंग राजमान है यहां पर बौध धर्म के भी कई चिन देखने को मिलते हैं इसलिए इन्हें बौध गुफाओं के नाम से भी जाना जाता है यह मंदिर जमीन की तल में बना हुआ है जो काफी प्रसिद्ध है तेलिया तलाब मनसौर के प्राग्रतिका कर्शनों में आप यहां के तेलिया तलाब की सैर का प्लान बना सकते हैं अपने शांतिप्रिय माहौल के साथ यह मंसौर के सबसे आराम दाइक स्थलों में गिना जाता है यह स्थल पुरा तहसील में स्थित है यह किला घने जंगलों के बीच में स्थित है इस किले में आपको प्रसिद्ध हिंगलाज माता का मंदिर देखने के लिए मिलता है और यहां पर बावली भी बनी हुई है यह किला बहुत सुंदर है और प्रकृति प्रेमी के लिए यह किसी स्वर गांधी सागर, नालचा माता मंदिर, कंकेश्वा छोटा महादेब मंदिर, कुकडेश्वार मंदिर, आधी कई सारे दर्शनिये वह खुबसूरत तूरिस्ट पैलेस मौझूद है। पर आज की वीडियो में इतना ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।